क्या आप एक वी I P culture वाले नेता को चुनेंगे या सेवक कल्चर वाले नेता को? क्या आप व्यापारी को वोट देना चाहेंगे या एक सेवक को? सुनील कुमार त्यागी आपके बीच के हैं और आपके ही जैसे हैं। आप इनकी आवाज बनिए, ये आपकी आवाज बनेंगे।
सुनील कुमार त्यागी का जन्म जिला बुलंदशहर के श्याना कस्बे के किसोला गांव में सात जुलाई उन्नीस सौ उनसठ को हुआ। प्रारंभिक शिक्षा और स्कूलिंग भी इन्होंने श्याना से ही की। इनके पिता डॉक्टर रमेश चंद्र त्यागी पेशे से सरकारी विभाग में डॉक्टर थे और इनकी माता स्वर्गीय श्रीमती कुंती देवी एक कुशल गृहिणी महिला थी। बचपन से ही शिक्षित परिवार होने के कारण इनके जीवन और आचार विचार पर शिक्षा का बहुत गहरा और सकारात्मक प्रभाव पड़ा और ग्रेजुएशन करने के लिए मेरठ चले गए। इन्होंने कानून की पढ़ाई के लिए एडमिशन लिया। इसी वक्त इनका सिलेक्शन uttarpradesh पुलिस में बतौर सब इंस्पेक्टर हो गया। अपनी सर्विस के दौरान इनकी कुशलता के चलते ये uttarpradesh में अधिकतर थानों में थाना इंचार्ज बनाए गए। हर एक थाने में पोस्टिंग के दौरान इन्होंने एक से बढ़कर एक सराहनीय कार्य किए। पुराने रिकॉर्ड खंगालने पर पता चलता है सन दो हज़ार चार में सहारनपुर में कुख्यात गैंगस्टर बुद्धू काला का आतंक चारों तरफ फैल चुका था। यह एक इनामी और कुख्यात बदमाश था। काफी मशक्कत के बाद भी यह पुलिस के चंगुल में नहीं आ रहा था। उसी वक्त सुनील कुमार त्यागी की पोस्टिंग सहारनपुर थाने में की गई। कुछ ही वक्त में सुनील कुमार त्यागी ने अपने कौशल और शौर्य का सही प्रयोग करते हुए बुद्धू काला को एक एनकाउंटर में मार गिराया। अपनी जॉब के दौरान हमेशा ही यह जनहित में कार्य करते रहे, बिना किसी भेदभाव के हर जाति, पंथ, संप्रदाय को न्याय दिलाने के लिए हमेशा खड़े रहे। सन दो हज़ार चौदह पंद्रह में जब इनकी नियुक्ति थाना खतौली में हुई तो यहाँ क्राइम रेट अपने चरम पर था। आए दिन लूट, चोरी, हत्या आदि की खबरें आम थी। सुनील कुमार त्यागी एक दूरदर्शी और सुलझे हुए अधिकारी थे, अतः उन्होंने अपने स्किल और सूझबूझ से कुछ ही महीनों में खतौली के क्राइम रेट को खत्म करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, जिसके लिए इन्हें विशेष सेवा मेडल से भी सम्मानित किया गया। एक बेहतरीन पुलिस अधिकारी और जनमानस में सकारात्मक छवि होने के कारण ये हमेशा अपने सीनियर अधिकारियों की पहली पसंद बने रहे। सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, नोएडा के कई थानों में बतौर थाना इंचार्ज इन्होंने पूरी निष्ठा के साथ अपने कर्तव्यों का पालन किया। इसके साथ ही साथ इन्होंने चार साल ए टी एस में काम किया और कई खतरनाक आतंकवादियों को पकड़ा और देश की सेवा को ही हमेशा सर्वोपरि माना। ए टी एस में काम करने के दौरान अपनी टीम के साथ एक आतंकवादी का पीछा करते हुए ये गंभीर रूप से घायल हो गए। लगभग दो महीने हॉस्पिटल के बिस्तर पर गुजारने के बाद जैसे ही चलना फिरना शुरू किया, दोबारा सर्विस ज्वाइन कर ली। पुलिस सेवा करते हुए इन्होंने अपने जीवन के सैंतीस साल आम लोगों को सुरक्षा और न्याय दिलाने में गुजारे और एक ईमानदार जनसेवक के रूप में देश के लिए हमेशा खड़े रहे।
तो याद रखिए, एक दिसंबर दो हज़ार बीस को आने वाले एमएलसी स्नातक इलेक्शन में सुनील कुमार त्यागी जी के नाम के सामने एक लिखकर उन्हें भारी मतों से विजयी बनाएं। सुनील कुमार त्यागी की जीत आपकी अपनी निजी जीत है।